हेलो, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पे बिहार बोर्ड अस्टेडी पॉइंट प्रिंसर और हमारे कोचिंग का नाम TNS कोचिंग सेंटर जादोपूर आज के क्लास में हम लोग इंग्लिस का चैप्टर वन का पार्ट फाइब पढ़ेंगे चैप्टर का नाम है जीने की रफ्तार जिसको लिखे है आरसी हचिंसन अथर का नाम जो है लेकर का नाम है वो आरसी हचिंसन है जो आप लोग जानते ही है पीछे आप लोग उने पार्ट और उस वीडियो में मैंने बताया था कि next वीडियो में मैं आपको इसका objective question answer दूँगा तो मैं फिर से लेकर आया हूँ the past for living chapter का objective question and answer objective question and answer ठीके ना तो चलिए एक-एक question को समझते हैं और आगे बढ़ते हैं अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को प्लेज सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए और वीडियो देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगता है आपके लिए उप्योगी लगता है तो आप इसको लाइक किजिए अपने दोस्तों में शेयर किजिए ताकि ज टैनल पर आपको अपर नाहीं तो इसको पुझे थार शेयर कि अब्सक्राइब करके लाइक लिए और अनुठंट चेप्टर को लिखें option देदेगा उसमें एक RC Hutchinson भी रहेंगे तो आपको जहाँ भी the pace for living is written by दिखाई दे तो RC Hutchinson पे ही टिक किजिएगा ठेक है दूसरा अमारा question है in the pace for living the writer captures the agony of मतलब in the pace for living the pace for living में the writer capture लेखक ने क्या capture किया है the agony of agony मतलब होता है दर्द यानि लेखक जो है इस फार्ट में किसके दर्द को capture किया है किसके दर्द को दिखा रहे हैं तो answer मम लिखेंगे modern man, modern man मतलब आधुनिक मनुस्या, आधुनिक व्यक्ति यानि आज के समय में हम लोग, यानि आज का समय का क्या दर्द है क्या एगोनी है उसी चीज को इस चेप्टर में लेखक ने दिखाया है मतलब कि आज के लोग जो है हर चीज में बेचैनी में रहते हैं कोई भी काम कोई भी व्यक्ति धीरे नहीं कर सकता है पहले की तरह तो इसका हो जाएगा प्ले शत्र में तिसरह है ता में केरेक्टर इन द प्ले विच ढथर व अठरवाज में करेक्टर मूख्यक च lip य Sunshine जो है में इस नाटक में प्ले में बेंग या जैका कि अनुसारं की निका है मतलब्लेखक इस नाटक में सबसे मुखे भूमिक्या किसकी रखते हैं तो एन एल्डरली कॉर्ण मर्चेंट एक एल्डरली मतलब हो गया प्रॉड मतलब एक टाइप से अधेड बोल सकते हैं एक प्रॉड मक्के का ब्यापारी वही है निजयी कि अब पुर्या चैप्टर जो पढ़े हैं उस चैप्टर में क्या है कि एक मक्के का ब्यापारी है जो इसकी में किरदार कर रहा है उसकी एक वाइफ है उसका एक भतीजा है सारेशिस के बर्यम पढ़े तो में कैरेक्टर अगर इस चैप्टर में पूछे इस नाटक में कौन है तो आप कहेंगे एन एल्डरली कॉर्म मर्चेंट ठीक है न यह अग्亮 करते हैं न यात्रा करने के बाद वी the real of travel مतलब हमें वास्त्रीक रूप से क्या नहीं मिलता है मतलब हम अगर किसी हवाई जायज में यत्रा करते हैं तो हमें वास्तों में क्या नहीं मिलता है तो वो नहीं मिलता है प्लेजर प्लेजर मतलब खुसी रियल प्लेजर वास्तवी खुसी कब जब हम किसी प्लेजर में ट्रेबल करते हैं तो डॉजनट गिफ हमें नहीं मिलता है अगर लेखक का अनुसार हमें प्लेजर वहीं पर मिल सकता है जब हम बस से यात्रा करें रेल गड़ी से यात्रा करें मतलब छोटे-छोटे वायनों से यात्रा करें उसमें जितना हमें खुसी मिल सकता है उतना बड़े-बड़े वायनों में घुमने से हमें उसी मिलेगा भी तो real happiness, real pleasure कभी नहीं मिलेगा आपको। फिर पांच नमबर है, where did the author saw the play? लेखक ने नाटक कहा देखा था, तो Dublin, Dublin जो जगा है, वहीं पे इन्होंने नाटक देखा था। छे नमबर है, who had the fantastic notion of spending 10 pounds on holiday? यानि कौन थी, जो 10 pounds प्रते एक holiday पे, प्रते एक छुट्टी पर spend करने का उसने notion बना लिया था, मतलब खर्च करने का उसने एक आदत बना लिया था, मतलब कौन है इस सेप्टर में, तो 10 pounds जरूर खर्चा करेगा किसी भी holiday पे, उसका एक fantastic notion बन चुका है, एक आदत बन चुकी है, तो कौन थी जी वो, wife of the corn merchants, corn merchant की पतनी, वो क्या करती थी, कि किसी भी holiday पे, 10 pounds जरूर खर्च करती थी, वो इससे कम कभी करती नहीं थी, जो corn merchant को अच्छा नहीं लगता था, साथ नंबर आवारा objective है, R.C. Hutchinson वाज ए, dot dot dot, यानि कि R.C. Hutchinson क्या थे, तो सुरू में ही हमने पढ़ा था, फर्स्ट पेज में, British Nobelist, वो एक British उपन्यास्कार थे, एक अंग्रेजी उपन्यास्कार थे, ठीक है, Who is cheating the corn merchant? Cheating मतलब होता है धोखा देना, यानि corn merchant को, मक्की के ब्यापारी को धोखा कौन दे रहा था? तो पढ़ा है न चैप्टर में, कि उसके पत्ने 10 पॉंट्स खर्च कर देती है, और उसका जो भतिजा है, यानि उसका जो नेफिव है, उसको धोखा देता है, तो लिकिंगे नेफिव आफ कॉर्न मर्चेंट, याँपे एस्ट्रोफी है सुट गया है, लिख लिजेगा, 9 नमबर है, कि who did not like the rapid moment of life, कौन है जो इस तेज भाग दरबरी जिन्दगी को पसंद नहीं करते हैं, रैपिड मोमेंट अफ लाइफ, भाग दरबरी जिन्दगी को कौन है कि did not like पसंद नहीं करते हैं, तो वो है author, लेखर, आरसी अचिंसन जी, आज की जो भाग दरबरी जि वेर इन दफिल्म, फिल्म में कितनी लड़किया थी, जैसे हमने कहाली जो पढ़ा, पूरा चैप्टर पढ़ा, तो उसमें हमने क्या देखा, कि जब author है और उसकी पतने का फिल्म देखते हैं, तो author को जल्दी कोई बात समझ में नहीं आती है, काफी वक्त लग जाता है, उ बी-सी, दो सुनेले बालो वाली थी, एक ताले बालो वाली थी, तो तीन लड़किया थी फिल्म में, ग्यारा नमबर है, हूँ आज एनेक्सियस में, कौन आदमी था, जो एनेक्सियस था, मतलब परिसान था, डरा हुआ था, तो वो था कौन मर्चेंट, मक्के का ब्यापार और लास्ट है हमारा, वेश ट्राइब दिड़ अठर बिलोग, अठर जो है, वो किस प्रकार के ब्यागती हैं, तो कहेंगे स्लो थिंकर्स, धीरा सोचिने वाले ब्यागती हैं, तो इस तरह अगर आपका एक्जाम में, इस एफ्टर से कोई भी अब्जेक्टिव क्वेशन गाराता हैं, तो इस 12 ग्वेशन में से ही कोई भी अब्जेक्टिव क्वेशन रहेगा, आप लोग पीछे का पीछे साल का जो एक्जाम हुआ है, उस पर जाके मिला सकते हैं, इनी बारे में से अगर कोई भी एक भी क्वेशन दो क्वेशन आएगा तो इनी 12 अब्जेक्टि वीडियो में अगले क्लास में मिलते हैं इसका short type question answer लेकर और long type question answer एक ही साथ थोड़ा सा वीडियो वो लंबा होगा लेकि उसमाँ short question type और long type दोनों का दोनों clear कर देंगे ठीक है तो आज के लिए इतना ही लास्ट मैं फिर से ये बात कहूंगा अगर आप चैनल पर नए है तो वहाँ पर जो red color का subscribe बटन उसको click करें और bell icon को दबाके all वाला option select कर ले ताकि जब भी मैं वीडियो दाकूंग आपको सबसे पहले मिल जाए धन्यवाद